टीएमसी नेता अखिल गिरी ने देश के राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू के ऊपर में जिस तरीके से अभद्र टिप्पणी की है वह निंदनीय है और दुर्भाग्यपूर्ण है। आश्चर्य की बात यह है कि पश्चिम बंगाल की सरकार, ममता बनर्जी की सरकार, जो स्वयं एक महिला मुख्यमंत्री है और उसके मंत्रिमंडल के सदस्य खुलेआम तरीके से देश के महिला राष्ट्रपति, ट्राइबल प्रेसिडेंट के ऊपर में, आदिवासी राष्ट्रपति के ऊपर में इस तरह का अभद्र टिप्पणी, जिस टिप्पणी को चाहे जितनी भी निंदा की जाए वो कम है। और इससे यह बात स्पष्ट रूप से झलकती है कि पश्चिम बंगाल की सरकार इस देश के 10.5 करोड़ जनता, आदिवासी जनता की भावनाओं को आहत किया और देशवासियों को, देश के लोकतांत्रिक परंपराओं को, लोकतांत्रिक मूल्यों का हनन किया है। और इस मामले में ममता बनर्जी को स्वयं अपना स्पष्टीकरण देना चाहिए कि उसके मंत्रिमंडल के एक मंत्री, टीएमसी के नेता अखिल गिरी ने इस तरह का बयान किसके कहने पर दिया है और यह किस तरह की बयान देकर इस तरह से अपमानित करने का, अपमानजनक शब्दों का प्रयोग करते हुए न केवल महिला राष्ट्रपति के रूप में, ट्राइबल राष्ट्रपति के रूप में, बल्कि देश का अपमान कर रहा है। हम सब जानते हैं कि राष्ट्रपति का पद राजनीति से ऊपर होता है, देश का सर्वोच्च पद होता है और दुनिया के लिए भारत का प्रतिनिधित्व हम देशवासियों का करता है। ऐसे पद का आलोचना करना मैं समझता हूं कि इस देश के लिए, इस देश के जनता के लिए बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है। मंत्री के बयान न केवल इस देश के लोकतांत्रिक मूल्यों का हनन कर रहा है, बल्कि अंतर्राष्ट्रीय छवि को भी खराब करने का प्रयत्न किया है। और इसलिए मैं ये कहूंगा कि ममता बनर्जी को, ऐसे मंत्री को तुरंत अपने मंत्रिमंडल से बर्खास्त करना चाहिए और इस तरह के बयानों के लिए देश के सामने माफी मांगना चाहिए।